किसानों के लिए ये करेंगे। योगी जी भी बोलते हैं, विभिन्न प्रदेशों में इनकी सरकार बोलती है। चलिए एक बात मैं पूछता हूं आप लोगों को इस वीडियो से माध्यम में, जब हम किसी अस्पताल में जाते हैं, अभी मैं यहां ग्रेटर नोएडा में बताता हूं, यथार्थ हॉस्पिटल है, छह सौ रुपए लेते हैं विजिट का। और न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर है, न्यूरो हॉस्पिटल है, डॉक्टर राजीव मोतियानी, नाम ले रहा हूं मैं, डॉक्टर राजीव मोतियानी, एक हजार रुपए का विजिटिंग चार्ज है, एक हजार रुपए का केवल विजिटिंग चार्ज। चाहे कोई भी गरीब आए सिर का दर्द लेके, एक हजार रुपए उनको चाहिए, ठीक है जी। हॉस्पिटल में छह सौ रुपए चाहिए, और हॉस्पिटल कहते हैं कि तीन दिन के अंदर आओगे तो ठीक है, नहीं तो तीन दिन बाद आओगे तो फिर से और छह सौ रुपए देने पड़ेंगे। एक हजार रुपए न्यू हॉस्पिटल, डॉक्टर राजीव मोतियानी, नाम लेके बोल रहा हूं मैं। भाई और बहनों मुझे एक बात बताओ, जब डॉक्टर अपने मर्जी से एक हजार रुपए विजिटिंग चार्ज ले सकता है, तो हमारे देश के किसान अपने मर्जी से गेहूं का रेट क्यों नहीं तय कर सकते? हमारे देश के किसान धान का रेट क्यों नहीं कर सकते? हमारे सब किसान अपने सब्जियों का रेट क्यों नहीं कर सकते? सरकार मंडियों का रेट क्यों करती है भाई? कश्मीर के, हिमाचल के लोग सेब का रेट क्यों नहीं रख सकते अपने तरीके से? गवर्नमेंट क्यों रेट रखेगी भाई? अगर गवर्नमेंट को रेट ही रखना है तो डॉक्टरों का भी रेट फिक्स करो, हॉस्पिटल का रेट भी फिक्स करो, कर दो सौ रुपए विजिटिंग चार्ज। भाई सरकारी अधिकारी, बीजेपी के गवर्नमेंट के कुछ लोग अगर देखते हैं मेरी इस वीडियो को, भाई और बहनों मैं Rebel Shraddha Nand Pati आप लोगों से आग्रह करूंगा, विनम्र निवेदन करूंगा, मैं रिक्वेस्ट करूंगा, आप मेरी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। ये वो सवाल है जो आप लोगों के दिल में है, लाखों करोड़ों हिंदुस्तानियों के दिल में, लाखों करोड़ों भारतीयों के दिल में, हर भारतीय मुसलमान के दिल में, हर भारतीय हिंदू के दिल में, हर सिख ये बात पूछता है। आप मुझे बताएं कि डॉक्टर अपने मर्जी से हजार रुपए ले रहा है, छह सौ रुपए ले रहे हैं हॉस्पिटल वाले विजिटिंग चार्ज कंसल्टेंसी के, और जो किसान है वो धान का रेट नहीं कर सकता, वो गन्ने का रेट नहीं कर सकता, वो सब्जियों का रेट नहीं कर सकता। मुझे एक बात बता, क्या नाइंसाफी नहीं है? क्या कृषि एक कारोबार नहीं है क्या? क्या कृषि को कारोबार में नहीं बदलना चाहिए? क्या किसान को कारोबार का हक नहीं देना चाहिए? इस बारे में केंद्र की सरकार आंखें बंद करके बैठी। हम किसानों को, किसान हत्या कर रहे हैं, आत्महत्या कर रहे हैं। यूपी में योगी जी ने इतने रेट बढ़ा दिए, बिजली के दाम बढ़ा दिए कि उनकी हालत खराब हो गई। आज उनको अपनी सब्जियों की कीमत नहीं मिल रहा है। मैं ये बताना चाहूंगा, लेकिन नहीं, लेकिन अभी भी बीजेपी के कुछ भक्त मुझे उल्टा पुल्टा लिखे जा रहे हैं लाइव। अरे आप खूब लिखिए मेरे दोस्तों, बीजेपी के मेरे संगी साथियों, खूब लिखिए, मेरे बारे में उल्टा लिखिए, मुझे कोई परवाह नहीं है, लेकिन मैं तो जायज बात करता रहूंगा। ये सवाल Rebel Shraddha Nand के नहीं है, ये सवाल करोड़ों भारतीयों के हैं कि आखिर हम किसानों को क्यों नहीं दे रहे पावर अपनी सब्जियों को रेट रखने का। सोचिए ना एक बार, बांग्लादेश में लोग अपनी चीजों को रेट कर रहे हैं, नेपाल में एक आदमी अपने मर्जी से सेब बेच रहा है, क्यों? क्योंकि वो उसे उगा रहा है भाई, उसका खर्चा हो रहा है। और आप क्या कर रहे हैं? डॉक्टर उगा रहे हैं पैसे, एजेंसीज उगा रहे हैं पैसे, आप टैक्स ले रहे हो, जीएसटी ले रहे हो, आप तो कोरोना में भी पांच सौ रुपए का दंड ले ले रहे हो, मास्क नहीं पहने तो पांच हजार। अभी हेमंत सोरेन ने एक लाख रुपए का तुगलकी फरमान कर दिया था, बहुत बढ़िया। बीस रुपए का मास्क देने की औकात नहीं आप लोगों की, और पांच पांच हजार लेने की भिखारी हैं आप लोग, भिखारी। आप लोग भीख मांगिए, लूटने की क्या जरूरत है, हम वैसी भीख दे देंगे आप लोगों को। मेरे दोस्तों, 15 अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे, और पांच पांच हजार लेने की भिखारी हैं आप लोग, भिखारी। आप लोग भीख मांगिए, लूटने की क्या जरूरत है, हम वैसी भीख दे देंगे आप लोगों को। मेरे दोस्तों, 15 अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे मैं Rebel Shraddha Nand Pati, मेरा WhatsApp number double eight triple zero nine two seven four seven, मैं रिपीट करूंगा, double eight triple zero nine two seven four seven, ये मेरा नंबर भी है, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है। 15 अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे कृपया करके सब लाइव आइएगा। मैं अपने संगठन को आप लोगों को समर्पित करूंगा। अभी तक तो मैं तैयारियां कर रहा था, लोगों को जोड़ रहा था, लाखों करोड़ों लोग जुड़ गए हैं आप लोगों के आशीर्वाद से। लेकिन एक बात मैं बोलूंगा, 15 अगस्त को मैं तीन चीजें मांगने वाला हूं आपसे, और मैं लूंगा और आप लोगों को देना पड़ेगा। एक भाई अपने भाई से मांगता है, एक भाई अपने दीदी से मांगता है, एक बेटा अपने मां बाप से मांग रहा है, एक छोटा भाई अपने बड़े भाई से मांग रहा है, एक दोस्त अपने दोस्त से मांग रहा है, एक भारतीय अपने भारतीय भाई बहनों से मांग रहा है। 15 अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे मैं लाइव आऊंगा, अपनी टीम को आप लोगों को समर्पित करूंगा, आप लोगों को अपना आशीर्वाद देना है। उस दिन से हमारी संगठन देश की सड़कों में उतरेगी, हर राज्य में जाएंगे हम यूनिट बना बना के। मैं तो अब भी जा रहा हूं इस कोरोना काल में। देखिए, मैं एक बात बताऊंगा, कोई भी व्यक्ति कोरोना में घर में नहीं मर रहा है, आप रिपोर्ट को चेक कीजिएगा। अस्पताल में जाने के बाद लोग मर रहे हैं, चेक कीजिएगा इस रिपोर्ट को। कोई भी व्यक्ति जो कोरोना में पीड़ित है, किसी को जुकाम है तो कोरोना है। अमिताभ बच्चन जी ने नानावटी अस्पताल को इतना लंबा चौड़ा लेक्चर दे दिया, बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, आपको पता है ब्रांड एम्बेसडर थे गुजरात के। भाइयों और बहनों, वक्त है ऐसे बड़े बड़े फिल्म स्टार को अलग कीजिए अपने लाइफ से, इनसे कुछ उम्मीद मत कीजिए, कुछ नहीं करेंगे देश के लिए। ये तो वहां भी ये इतने बढ़िया एक्टर है ना, अमिताभ बच्चन जी, अनुपम खेर जी, किरण खेर जी, ये इतने बढ़िया एक्टर है। इन्होंने एक्टिंग कर करके ये सांसद भी बन जाते हैं, नेता बन जाते हैं, वहां से भी पैसे कमाते हैं, यहां से भी पैसे कमाते हैं। और डॉक्टर कफील खान जैसा आदमी जिन्होंने बच्चों के लिए इतनी सेवा की, आज जेल में सड़ रहे हैं। अखिल गोगोई जैसा आदमी, आसाम का एक्टिविस्ट, आज उनके ऊपर वापा लगा दिया गया है। वो भारत के पहले ऐसे नागरिक होंगे अखिल गोगोई जिनके ऊपर टेररिज्म एक्ट के अंतर्गत मुकदमा दर्ज करके ट्रायल पर लाया जाएगा। यानी कि केंद्र सरकार कुछ भी कर सकती है।
मैं बहुत सोच समझ के बातें करता हूं, मैं लॉ प्रोफेशन से भी हूं, मेरे फैमिली में सब लॉयर्स हैं, मेरे मिसेस भी एक सीनियर क्रिमिनल लॉयर हैं, और मेरे सगी साथियों, आप जैसे भाई बहनों जो मेरे साथ हैं, इतनी आसानी से आप मुझे नहीं कैच कर पाएंगे, ये मैं बता देता हूं। जेल तो मेरी किस्मत में लिखी है, मैं जाऊंगा, उसकी मुझे परवाह नहीं है, लेकिन मैं सड़कों में आंदोलन शुरू करके जाऊंगा। इस देश में जो आग लगाई गई है ना बीजेपी के मीन्स गवर्नेंस के द्वारा, उस आग को हम बुझाएंगे। और भाई और बहनों, 15 अगस्त सुबह 8:30 baje से जब मैं समर्पित करूंगा Rebel Shraddha Nand Pati Foundation को आप लोगों को, उसके बाद मेरी और हमारी टीम देश के कोने कोने में हर जगह में हम लोग आने वाले हैं। हम तो एमएलए एमपी के चिट्ठे खोलेंगे, हम पीएमओ में भी आएंगे, प्रधानमंत्री जी के घर तक मार्च करेंगे। हम उनसे पूछेंगे एमएलए एमपी की पेंशन आपने क्यों बंद नहीं की, आपने पैरामिलिट्री फोर्सेस का पेंशन बंद कर दिया, 40 साल जो नौकरी कर रहा है उनका पेंशन बंद कर रहे हो आप, और आप लोग 5 साल जो रहते हो नेता बनके, जिंदगी भर लाख लाख रुपए, डेढ़ डेढ़ लाख का पेंशन खाओगे। है हमारा पैसा फ्री का है, हमारा पैसा फ्री का है, हमारा पैसा हराम का है क्या? खून मेहनत, खून पसीने की पैसे हैं, एक पैसा हजम नहीं करने दूंगा। और फिर आप बोलते हो ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। आप तो खिला रहे हैं मोदी जी, आप तो खिला ही रहे हैं। आप लोगों तो, आप लोग तो विधायक खरीद रहे हैं ओपनली। ज्योतिरादित्य सिंधिया को कौन सी घुट्टी दे दी आपने, कांग्रेस छोड़ के ले आए। भाई और बहनों, आज बांग्लादेश एक इस्लामिक राष्ट्र, आज नेपाल एक हिंदू राष्ट्र हम लोगों को हरा रहा है। एक बात मैं बोलूंगा, 15 अगस्त सुबह 8:30 baje अपने बेटे के साथ हो जाइए, या तो मुझे अपना बना लीजिए या आप मेरे बन जाइए, इस देश को बचा के दम लेंगे। ये लड़का Rebel Shraddha Nand Pati अपना घर छोड़ चुका और मुझे परवाह नहीं है कि मेरे गाड़ी का नंबर फ्लैश कर दे, मुझे मरवा दे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं एक बात बोलूंगा, मैं राजीव दीक्षित की तरह नहीं मरूंगा, मैं राजीव दीक्षित की तरह नहीं मरूंगा। वो महान व्यक्ति थे, मैं लड़ूंगा। मुझे मरने का शौक नहीं है, मुझे लड़ने का अरमान है। मैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस का शिष्य हूं, मैं भगत सिंह के आगाज हूं, आवाजू लोकमान्य तिलक का शिवाजी को मानता हूं, अशफाकुल्ला खान को मानता हूं। मराठा से लेके जाट, गुजर से लेके पटेल, दलित से लेके पंडित और पंडित से लेके मुसलमान और मुसलमान से लेके क्रिश्चियन और अमर सिख, इन सबको अगर मैंने खड़ा ना कर दिया ना भारत की सड़कों में, मेरे नाम पे थू कर देना। अगर गुरुद्वारे से लोग निकल के ना आए, अगर मस्जिदों के दरवाजे ना खुल जाए और मंदिरों के कपाट ना खुले और गिरजाघरों के घंटे ना बजे, तो लानत है Rebel Shraddha Nand Pati को।
ये देश का बेटा निकल चुका है 15 अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे। अभी तो मैं रोज दो दो दिन में आने लगूंगा लाइव। वाइफ, ये लोग जा रहे हैं। मेरी वाइफ वैसे भी उत्तर प्रदेश में प्रैक्टिस करती हैं, सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। एडवोकेट सरिता मलिक, नाम सुन लेना बीजेपी के भक्तों, एडवोकेट सरिता मलिक, डॉक्टर कफील के लिए, अखिल गोगोई के लिए और जितने भी एक्टिविस्ट को जेल में डाला है ना, उनके लिए मेरी पूरी टीम आ रही है। भाई और बहनों, 15 अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे मैं आपसे कुछ मांगने वाला हूं, हक के साथ। हर रिक्शा वाला, हर ऑटो वाला, हर सब्जी वाला, सड़क पे छोटे मोटे काम करने वाले मेरे मैकेनिक साथी और भाइयों और बहनों, नर्सों, डॉक्टरों, इंजीनियरों, सरकारी अधिकारी और मेरे जो लोग कुछ ना करते हो मेरी तरह अनएम्प्लॉयड, मैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड हूं, मुझे सरकारी नौकरी की कभी अभिलाषा नहीं थी, लेकिन देश के युवाओं को इसकी जरूरत है। अगर एक राष्ट्र नौकरी ना दे पाए, असम भी आ रहा हूं, अखिल गोगोई को छुड़ा के दम लूंगा। और सुधीर मेहता जी, आपने मुझसे पूछा था कि समाधान क्या है। अंकल जी 15 तारीख का इंतजार कीजिए और वो तमाम लोग इंतजार कीजिए 15 तारीख को। लाइव रहिएगा, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। हाथ जोड़ के विनती करूंगा और हक के साथ कह रहा हूं, Rebel Shraddha Nand Pati आप लोगों से आह्वान करता है, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। मेरा number double eight triple zero nine two seven four seven. हाँ, मैं एक बात बोलूंगा, 5 लाख से 10 लाख से ज्यादा कॉल आ रहे हैं, सबका कॉल उठा नहीं पा रहा हूं, लेकिन 15 अगस्त के बाद ये कॉल डाइवर्ट हो जाएगा, हर एक के कॉल उठेंगे, हर एक की शिकायतें सुनी जाएंगी, लेकिन 15 अगस्त तक थोड़ा मुझे झेल लीजिएगा। अकेला आदमी हूं, बहुत सारे लोग हैं, लेकिन अभी कोरोना की वजह से सेटअप नहीं है, सारा सेटअप तैयार हो रहा है, हर शहर में आएंगे। हम कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, हम रेबल्स हैं, चाहे कांग्रेस के हो, चाहे बीजेपी को, चाहे समाजवादी के हो, चाहे तृणमूल के हो। हाँ, मैं एक बात बोलूंगा, केंद्र सरकार के खिलाफ तो बिगुल बजा दी है, शंखनाद है, प्रचंड वार करूंगा, प्रचंड वार। मैंने एक बात बोला था आपको कि रेलवे स्टेशन में एक चाय वाला चाय बेचा करता था, आज चाय वाला देश को बेच रहा है, ट्रेन को बेच रहा है, आज वो रेलवे स्टेशन बेच रहा है। बेहतर है आप वक्त रहते समझ जाएं, कल को हमारा आप बेचे जाएंगे। आप देखिए, एक बड़ी कमाल की बात है, अगर आप ये बात समझ पाए तो बहुत बड़ा लॉजिक है। 15 अगस्त को मैं Adarsh credit cooperative society, PMC bank, इनके लिए नए सिरे से युद्ध शुरू करूंगा, नए सिरे से सारी टीम को ले आऊंगा, सारी की सारी टीम। भाई और बहनों, मेरी एक बात सुनिएगा गौर से, किस तरह ये बीजेपी के गवर्नमेंट ने अंबानी जी को भी सपोर्ट किया है। अंबानी जी, मैं आपका सम्मान करता हूं, मैं मुकेश जी आपका सम्मान करता हूं, आप एक बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है, मैं रतन टाटा का भी सम्मान करता हूं क्योंकि आप लोग देश के जनाधार है। लेकिन आप देखिए, बीएसएनएल हार गया रिलायंस जियो से, भारत पेट्रोलियम हार गया रिलायंस पेट्रोलियम से, ओएनजीसी हार गया रिलायंस गैस से, और हिंदुस्तान एरोनॉटिक हार गया रिलायंस डिफेंस से। ये भारत आत्मनिर्भर होगा या अंबानी निर्भर भारत बनेगा? सोचिए आप इस बात को, गौर कीजिएगा। ये कमेंट नहीं है, एक बहुत बड़ा मैसेज है मेरे भाइयों और बहनों कि बीएसएनएल जो है वो रिलायंस जियो से हार जाता है क्योंकि आप लोग देश के जनाधार है। लेकिन आप देखिए, बीएसएनएल हार गया रिलायंस जियो से, भारत पेट्रोलियम हार गया रिलायंस पेट्रोलियम से, ओएनजीसी हार गया रिलायंस गैस से, और हिंदुस्तान एरोनॉटिक हार गया रिलायंस डिफेंस से। ये भारत आत्मनिर्भर होगा या अंबानी निर्भर भारत बनेगा? सोचिए आप इस बात को, गौर कीजिएगा। ये कमेंट नहीं है, एक बहुत बड़ा मैसेज है मेरे भाइयों और बहनों कि बीएसएनएल जो है वो रिलायंस जियो से हार जाता है, बीपीसीएल यानी कि भारत पेट्रोलियम हार जाता है रिलायंस पेट्रोलियम से, ओएनजीसी हार जाता है रिलायंस गैस से, और एचएएल यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हार जाता है रिलायंस डिफेंस से। तो ये अंबानी निर्भर भारत है या आत्मनिर्भर भारत है? और देखिए, रतन टाटा जी ने एक बात बोला था, कारोबार सिर्फ पैसे कमाने के लिए नहीं होना चाहिए, छटनी करना कोई समस्या का समाधान नहीं है। लाखों लोगों की नौकरी जाना <laughs> कि पता नहीं इस गवर्नमेंट से क्या क्या गई और क्या क्या नहीं गई। आप सोच के देखेंगे तो आप, आपकी आत्मा जो है हिल जाएगी, आत्मा ही हिल जाएगी। और मैंने शुरू से एक बात बोला है, एज ए रेबल बोल रहा हूं, एज ए बागी बोल रहा हूं भाइयों, अखिल गोगोई को तो मैं छुड़ा के दम लूंगा। आपने वापा लगाया, मैं पूरी टीम लगा दूंगा, बेस्ट लॉयर्स की टीम लगाऊंगा। लेकिन मैं उन लॉयर्स को एक बात बोलूंगा, दुनिया में कमाते हो, कपिल सिब्बल जी आइए हमारे साथ। आप, आपने अरविंद केजरीवाल के भी केस लड़े, हमने सुना दस-दस लाख रुपए, भाई हम पे पैसे नहीं है, हम बागी हैं। आप बहुत बड़े व्यक्ति हैं, एक आध काम हम जैसे साधारण लोगों के लिए भी कर दीजिए। आपसे हेल्प मांगता हूं, आप देश के इतने बड़े वकील हैं, थोड़ा हमें भी आशीर्वाद दें कपिल सिब्बल जी। अगर कोई लोग मेरे वीडियो देख रहे, वीडियो कपिल सिब्बल जी तक भी ये मैसेज भेजिएगा कि Rebel Shraddha Nand Pati आह्वान करता है। आपने दुनिया भर के केस लड़े होंगे, कुछ केस रेबल्स के लिए भी लड़ लीजिए, सहायता कीजिए हमारी। क्योंकि आप देखिए, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो भी एक पार्टी को ज्वाइन करते हैं, तो कितना दुख का विषय है। वो भी एक गोगोई जी हैं, बहुत मन में दुख हुआ। एक तो जुडिशरी भी अगर ऐसे करने लगे तो कितना कष्ट है।
भाई और बहनों, एक बात याद रखिएगा, एक रेबल के तौर पे मैं बात कह रहा हूं, गलत का विरोध खुलकर कीजिए, चाहे राजनीति हो या समाज। इतिहास आवाज उठाने वालों पे लिखा जाता है, तलवे चाटने वालों पे नहीं। और हम इतिहास बनाएंगे, इतिहास, इतिहास से हमारा संबंध पुराना है। मैं Rebel Shraddha Nand Pati, मेरा number double eight triple zero nine two seven four seven. 15 August सुबह 8:30 baje हम वो करने वाले हैं जो आज तक देश में किसी संगठन ने नहीं किया आज तक। और आप लोगों को गर्व होगा अपने बेटे पे, आपके बेटे के संगठन पे, आप लोगों को अपने संगठन पे गर्व होगा। कृपया करके हमारे साथ रहिएगा। हक के साथ तीन चीजें मांगूंगा आप लोगों से, हक के साथ आप लोगों का सपोर्ट, आप लोगों का आशीर्वाद, और तीसरी चीज मैं उसी दिन बताऊंगा आप लोगों को। तब तक सुरक्षित रहिए। इम्यूनिटी के लिए दूध और हल्दी का सेवन कीजिए, तुलसी का सेवन कीजिए, खड़े मसालों का प्रयोग कीजिए और ईश्वर को प्रार्थना कीजिए। भाईचारा रखिए एक दूसरे के साथ, किसी के बहकावे में ना आइए और हमारा साथ दीजिए। जय हिंद, जय भारत।